हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है NCERT आधारित विज्ञान के प्रश्न और उत्तर, जिसका ये सेट नंबर फाइव होगा, जिसमें हम सब क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन से लेकर के फिफ्टी तक देखेंगे। इसका पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो हमारा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, आप वहां से पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट पा सकेंगे। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। पर इससे पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर लेंगे। 41 नंबर क्वेश्चन से शुरुआत होता है। चमगादड़ अंधेरी रातों में उड़ सकते हैं और अपना शिकार भी कर सकते हैं, इसका क्या कारण है? तो इसका आंसर होगा वे पराध्वनि तरंगे निकालते हैं और उन्हीं के द्वारा निर्देशित होते हैं और आसानी से शिकार को पकड़ते हैं। जैसे प्लेन चलता है आसमान में रडार के अकॉर्डिंग, उसी तरह चमगादड़ चलता है रडार के अकॉर्डिंग। ठीक है, समझ गए? जिस उसके रडार का नाम यही है कि पराध्वनि तरंगे, सिंपल सा बात है। अब देखिए मैं नीचे एक्सप्लेन किया हूं कि चमगादड़ कैसे रात में उड़ते हैं और अपना शिकार को पकड़ते हैं। तो चमगादड़ उड़ते समय पराश्रव्य ध्वनि तरंगे उत्पन्न करते हैं। यह ध्वनि तरंगे रडार द्वारा प्रक्षेपित प्रकाश तरंगों की भांति मार्ग की रुकावट से टकराने के बाद उद्गम स्रोत तक लौट आती है। फलतः चमगादड़ अपनी संवेदनशील इंद्रियों से संभावित रुकावट की दिशा और दूरी का अनुमान लगा लेते हैं। ठीक है, चमगादड़ रात में पराध्वनि तरंगे के कारण उड़ पाता है, वही उसका रडार है और कुछ अपना इंद्रियां भी है जिससे कि वो समझ बूझ लेता है। ठीक है, ये वही चमगादड़ है गो कोरोना गो वाला। ठीक है, याद कर लीजिए आप सब। बढ़ते हैं 42 नंबर क्वेश्चन की ओर। 42 नंबर है, आणविक संरचना के बारे में प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन के संदर्भ में सही कथन बताएं। तो इसका आंसर हो जाएगा प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन न्यूक्लियस में होते हैं तथा इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के इर्द गिर्द चक्कर लगाते हैं। तो फोटो में आप देख सकते हैं। तो ये आपको याद रखना है। देखिए इलेक्ट्रॉन जो है ये चक्कर लगाता है किसका? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कहाँ रहता है? तो मैं अंडरलाइन कर देता हूं न्यूक्लियस में, ये प्लस में होता है, इलेक्ट्रॉन माइनस में होता है। तो आंसर आप समझ गए। सीधा यही समझना है कि परमाणु संरचना में न्यूट्रॉन और प्रोटॉन एक साथ रहेंगे, दो दोस्त, और एक उसका दुश्मन इलेक्ट्रॉन उसके चारों ओर चक्कर काटेगा। ठीक है, पता लगाने के लिए कि क्या चल रहा है, क्या खिचड़ी पक रहा है। समझ में आ गया? तो परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन अवस्थित रूप से न्यूक्लियॉन कहलाते हैं, ये आप याद रखेंगे। प्रोटॉन प्लस वाला होता है, न्यूट्रॉन उदासीन होता है, कुछ नहीं, उसको कोई मतलब नहीं है। आप आपके साथ प्रोटॉन के साथ रहेगा लेकिन प्रोटॉन से कोई मतलब नहीं है। ठीक है, उदासीन है वो बेचारा, उदास है। इलेक्ट्रॉन माइनस में है। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। परमाणु के केंद्र में धनावेशित हिस्सा न्यूक्लियस कहलाता है। मैं फोटो में बता देता हूं न्यूक्लियस कहाँ है, तो ऊपर आप देख लीजिए, मैं मार्क कर चुका हूं। ठीक है, तो बस इतना ही याद रखना है। न्यूट्रॉन प्रोटॉन का चक्कर कौन काटता है? इलेक्ट्रॉन। ऐसा क्वेश्चन बीपीएससी में आ चुका है।
43 नंबर क्वेश्चन है, लोहे पर जंग लगना या चांदी के आभूषण पर काली परत का जमना किस अभिक्रिया से होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा संक्षारण। अब ये संक्षारण क्या होता है? तो फोटो में आप देख लें, कोई भी वस्तु जो जिसमें जंग लग जाता है तो जंग लगना ही क्या कहलाता है? संक्षारण। तो संक्षारण को धातुओं पर पेंट करके मिश्रित धातु बनाकर या अन्य धातुओं की परत चढ़ाकर रोका जा सकता है, मतलब उसको जंग लगने से बचाया जा सकता है। संक्षारण एक्चुअल में क्या होता है? तो नीचे मैं डेफिनेशन लिख दिया हूं। जब धातु वायु की ऑक्सीजन, नमी या अन्य रसायनों से धीमी अभिक्रिया द्वारा धीरे धीरे नष्ट होता है, उसी को संक्षारण कहते हैं। देखिए, जंग जब भी लगता है लोहे में तो लोहा अचानक से खत्म नहीं हो जाता है, वो धीरे धीरे उसकी परत टूटते रहेगी अगर आप कभी ध्यान देंगे। और ये किस कारण से होता है? ऑक्सीजन के कारण या नमी के कारण। अगर लोहा को आप पानी में रख देंगे तो वो क्या हो जाएगा? धीरे धीरे जंग लगेगा और वो सड़ जाएगा, ठीक है। और एक क्वेश्चन भी आता है कि जंग लगने पर लोहे का भार बढ़ता है या घटता है, तो भार जो है बढ़ता है। सिंपल सा बात है, संक्षारण इसमें मैं समझा रहा था कि लोहे में जंग लगना या चांदी के आभूषण पर काली परत का जमना आ, ये किसके कारण से होता है? तो संक्षारण अभिक्रिया से होता है। संक्षारण क्या हो गया समझ में आ गया। जब धातु वायु, ऑक्सीजन, नमी या अन्य रसायनों से धीमी अभिक्रिया द्वारा धीरे धीरे नष्ट होता है, यानी ऑक्सीजन के संपर्क में आ गया तो ऑक्सीजन के संपर्क में तो ऐसे भी आएगा, नमी के संपर्क में आ गया यानी पानी के संपर्क में आ गया और धीरे धीरे नष्ट होता गया, धीरे धीरे उसमें जंग बढ़ता गया, तो उसी को बोलते हैं संक्षारण। और संक्षारण को ठीक कैसे करेंगे? तो धातुओं पर पेंट कर दें, मिश्रित धातु बनाकर या अन्य धातुओं की परत चढ़ाकर रोका जा सकता है। तो ये आप कर सकते हैं। इसलिए जो है घरों में जब भी नया लोहा, नया खिड़की, दरवाजा लगता है तो पहले हमारे सबके गार्जियन क्या बोलते हैं, सबसे पहले पेंट कर लो, ठीक है, क्योंकि ये दरवाजा या ये विंडोज खराब हो जाएगा। यही संक्षारण के कारण ही पेंट करवाया जाता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 44, मधुमक्खी का डंक कौन सा अम्ल छोड़ता है जिसके कारण दर्द एवं जलन का अनुभव होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा मेथेनोइक अम्ल। इसका सूत्र होता है S C double O H, ये याद रखेंगे आप सब। तो कभी अगर आपको मधुमक्खी काटा होगा तो बहुत दर्द का दर्द का अनुभव होता है, इसके पीछे का कारण है मेथेनोइक अम्ल, ठीक है। तो आप जान जाएं कि मधुमक्खी के डंक में कौन सा अम्ल होता है, मेथेनोइक अम्ल। डंक मारे गए अंग को आप कैसे सुधार करेंगे? तो डंक मारे गए अंग में बेकिंग सोडा जैसे दुर्लभ क्षारक का उपयोग से आराम मिलता है। मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहते हैं, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, मतलब शहद निकालने के लिए मधुमक्खी को पाला जाता है तो इसको क्या बोलते हैं, एपीकल्चर। चींटी के डंक में फार्मिक अम्ल होता है और मेथेनोइक अम्ल का दूसरा नाम फार्मिक अम्ल भी है, ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। बेकिंग सोडा को सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट कहते हैं, इसका सूत्र N H C O three होता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
ये 45 नंबर देखते हैं, लोहे एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उन पर जिंक की पतली परत चढ़ाने की विधि को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा यशद लेपन। कभी-कभी ऑप्शन में सिर्फ यशद लिख देता है तो वो भी सही होगा, तो यशद आप याद रखेंगे कि लेपन नहीं है तो आंसर इनकरेक्ट करके आ जाएंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। अब मैं समझाता हूं, जिंक की परत नष्ट हो जाने के बाद भी यशद लेपित वस्तु जंग से सुरक्षित रहती है, ठीक है। तो अभी हम सब पढ़े थे कि जंग क्यों लगता था, तो संक्षारण के कारण लगता था। इसको सुरक्षित कैसे रखेंगे, तो जिंक की पतली परत चढ़ाएंगे, और इस जिंक की पतली परत जो चढ़ाने की विधि है उसको क्या बोलते हैं, यशद लेपन बोलते हैं। नीचे देखिए, जंग से बचाने के लिए अनुपाय और क्या क्या है, पेंट करके, तेल लगाकर, ग्रीस लगाकर, क्रोमियम लेपन करके, या एनो-, एनोडीकरण करके, या मिश्र धातु बनाकर लोहे को जंग से बचाया जा सकता है। तो ये सब आप याद रखेंगे। मेनली आपको ये याद रखना है कि कौन सा विधि होता है, तो यशद लेपन। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए 46 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। किस अम्ल का अधिकांश मात्रा में उपयोग उर्वरकों के उत्पादन में किया जाता है? इस उर्वरक के जगह पे रसायन भी लिखा जा सकता है, तो रसायन भी लिखा आता है कभी-कभी, तो आप याद रखेंगे। इसका आंसर हो जाएगा सल्फ्यूरिक अम्ल, जिसका सूत्र क्या है, एच टू एस ओ फोर। इसके अलावा सल्फ्यूरिक अम्ल का और क्या उपयोग है, तो फर्स्ट नंबर है पेट्रोलियम के शोध में, अपमार्जक उद्योग में, दूसरा है संचायक बैटरी में, तीसरा है प्रयोगशाला अभिकर्मक की तरह। तो पेट्रोलियम शोध में, पेट्रोलियम की खोज में किया जाता है, संचयन बैटरी में, अपमार्जक उद्योग में और प्रयोगशाला में, ठीक है। तो इतनी बात आप याद रखेंगे। मेनली आपसे उर्वरक के उत्पादन के संदर्भ में पूछा जा सकता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सल्फ्यूरिक अम्ल। कभी-कभी सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र भी आ जाता है एग्जाम में, तो सूत्र भी आप याद रखेंगे एच टू एस ओ फोर होता है। बढ़ते हैं 47 क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, तो आपको मैं समझाता हूं इस क्वेश्चन में, क्योंकि इस क्वेश्चन में कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन होने वाला है। मैं आपको समझाता हूं। 47 है, जिस तत्व के परमाणु में 4 प्रोटॉन, 4 न्यूट्रॉन और 4 इलेक्ट्रॉन हो, उस तत्व की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? तो आंसर हो जाएगा 8। अब ऑप्शन में आपका आंसर दे देगा 12, तो आप तुरंत जोड़ देंगे 4 प्रोटॉन, 4 न्यूट्रॉन और 4 इलेक्ट्रॉन, 4 4 4 हो गया 12। लेकिन आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, द्रव्यमान संख्या बराबर, ठीक है, द्रव्यमान संख्या बराबर होता है प्रोटॉन की संख्या प्लस न्यूट्रॉन की संख्या। तो प्रोटॉन की संख्या है 4, न्यूट्रॉन की संख्या है 4। आपको याद होगा ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों एक साथ रहता है, कहाँ पे रहता है? न्यूक्लियस में रहता है, जो कि आप फर्स्ट या सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखे आज के वीडियो में। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को जोड़ेंगे, जो प्राप्त होगा वही उसका आंसर होगा। तो 4 और 4 कितना हो गया? 8। अब ये जो इलेक्ट्रॉन का दिया हुआ है, ये इलेक्ट्रॉन कहाँ गया? तो इलेक्ट्रॉन का नहीं ऐड किया जाता है, ये बस कंफ्यूज करने के लिए आपको एग्जाम में दिया जाता है। और ये बीपीएससी या यूपीपीसीएस में ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो पर मैं नीचे लिख चुका हूं, देख लीजिए। परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होती है, जिसके कारण से परमाणु विद्युत उदासीन होता है। तो इलेक्ट्रॉन का कोई वैल्यू नहीं है द्रव्यमान संख्या में, आप इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग टू समझ लीजिए। तो सीधा आप याद रखेंगे द्रव्यमान संख्या बराबर प्रोटॉन की संख्या प्लस न्यूट्रॉन की संख्या। अब इलेक्ट्रॉन दे दे एक हजार तो उससे कोई मतलब है नहीं, उसको जोड़ना ही नहीं है, ठीक है। तो प्रोटॉन हो गया चार, न्यूट्रॉन हो गया चार, चार और चार मिलाएंगे तो हो जाएगा आठ, ठीक है। ये था सवाल, इसको आप याद कर लें। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 48 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। आवोगाद्रो संख्या का मान कितना होता है? काफी बार ये बीपीएससी में तो नहीं पूछता है, पर ये बिहार पुलिस और रेलवे वगैरह में पूछ लेता है, तो इस मान को आप याद रखेंगे छह दशमलव जीरो बाईस गुना दस पे पावर तेईस। अब ये आवोगाद्रो संख्या के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो किसी पदार्थ जिसमें परमाणु, अणु, इलेक्ट्रॉन, आयन आदि कण एक मोल दर्शाने वाली संख्या आवोगाद्रो संख्या कहलाती है। आवोगाद्रो जो नाम मिला है तो आवोगाद्रो नाम इतालवी वैज्ञानिक यानी इटली के वैज्ञानिक एमडीओ आवोगाद्रो के सम्मान में रखा गया है। अब नीचे देखिए, नीचे वाला इंपॉर्टेंट है, एक मोल में कणों जिसमें परमाणु भी आते हैं, अणु आते हैं अथवा आयन आते हैं की संख्या निश्चित होती है, जिसका मान छह दशमलव जीरो बाईस गुना दस पे पावर तेईस होता है और यही मान क्या कहलाता है, आवोगाद्रो संख्या। तो आप मेनली मान आप याद रखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। और थोड़ा सा आप ये याद रखिएगा कि आवोगाद्रो संख्या किसके सम्मान में रखा गया है, तो एमडीओ आवोगाद्रो, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चलिए 49 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। किस विधि द्वारा अमोनियम क्लोराइड तथा साधारण नमक के मिश्रण को अलग किया जा सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऊर्ध्वपातन, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं सब्लिमेशन। इससे काफी बार एग्जाम में प्रश्न बनते हैं, तो सबसे पहले उदाहरण से ही प्रश्न पूछ लिया जाता है। जैसे पहले तो उदाहरण समझ लीजिए, तो ऊर्ध्वपातन यानी सब्लिमेशन के उदाहरण है कपूर, ammonium chloride, naphthalene, iodine, anthracene आदि ठोस ऊर्ध्वपातन के उदाहरण है यानी सब्लिमेशन के उदाहरण है। ये उदाहरण आप तीन चार पांच याद रखिएगा, इससे किसी, किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। अब आइए मैं आपको समझाता हूं कि सब्लिमेशन एक्चुअल में क्या होता है यानी ऊर्ध्वपातन एक्चुअल में क्या होता है। तो नीचे डिफिनेशन पढ़ लीजिए, बहुत आसान भाषा में है। जब किसी ठोस पदार्थ को गर्म करने पर वह द्रव में ना बदलकर सीधा गैस के रूप में परिवर्तित हो जाता है, उसी को क्या बोलते हैं, सब्लिमेशन या ऊर्ध्वपातन। आप, आप अमोनियम क्लोराइड, नेप्थलीन वगैरह नहीं जुटाने लगिएगा, मैं सिंपल से आपको बताता हूँ। एक कपूर लीजिएगा, उसको जलाइएगा, तो कपूर द्रव में परिणत नहीं होता है, वो डायरेक्ट हवा में उड़ जाता है, ठीक है। तो वो किसका उदाहरण हो गया, सब्लिमेशन का। बस आपको उदाहरण याद रखना है, थोड़ा सा डेफिनेशन मैं इसलिए आप सबको बता देता हूं ताकि एक जो होता है कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। सब्लिमेशन क्या हो गया, कोई ठोस पदार्थ होगा, कपूर कैसा होता है, ठोस होता है, उसमें आप आग लगाए, गर्म करने पर वो द्रव में यानी लिक्विड फॉर्म में ना बनकर कौन से फॉर्म में बन जाता है, वो गैस के रूप में आ जाता है और वो गैस के रूप में उड़ जाता है, तो उसी को क्या बोलते हैं, सब्लिमेशन यानी ऊर्ध्वपातन, ठीक है। चलिए आज के वीडियो का आखिरी क्वेश्चन देखते हैं। चलिए 50 नंबर देखते हैं क्वेश्चन, भारी वाहन में डीजल का उपयोग क्यों किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा उच्च क्षमता और आर्थिक बचत। देखिए पेट्रोल से हमेशा डीजल सस्ता होता है, चाहे 2 रुपया सस्ता हो या 10 रुपया सस्ता हो, ठीक है। और डीजल जो है ये उच्च क्षमता वाला ईंधन है, तो इस कारण से भारी वाहनों में, ट्रक वगैरह में कौन सा चीज का उपयोग होता है, तो डीजल का उपयोग होता है, ठीक है। तो नीचे मैं एक्सप्लेन में लिख दिया हूं, डीजल इंजन का प्रयोग भारी वाहनों में होता है क्योंकि यह भारी बोझ को खींचने के लिए अधिक शक्ति प्रदान करता है, जो कि इन भारी वाहनों की कुल ईंधन खपत में कमी भी लाता है। तो डीजल हमेशा सस्ता होता है, इस कारण से जो है ट्रक वगैरह में डीजल इंजन का प्रयोग होता है। तो ये था NCERT आधारित science के प्रश्न और उत्तर सीरीज का सेट नंबर 5, जिसमें हम सब क्वेश्चन नंबर 41 से लेकर के 50 तक देखें। आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और एक लाइक कर लें। दूसरी बात, अगर आप ये सीरीज फॉलो नहीं कर रहे हैं तो प्लीज आई रिक्वेस्ट यू, आप एक मंथ ये वाला सीरीज फॉलो करके देखें। अगर गारंटी मैं देता हूं, अगर आपको science समझ में नहीं आने लगा तब आप बोलिएगा, आप चैनल अनसब्सक्राइब करके चले जाइएगा, मुझे कोई भी दिक्कत नहीं है। पर ये सारे प्रश्न आपके एग्जाम में दिखेंगे, ये मैं गारंटी बोल रहा हूं, चाहे आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और कोई भी बच्चे 9, 10, 8 की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। तो उस एग्जाम में दिखना ही दिखना है ये क्वेश्चन, तो प्लीज आप अच्छे से इसको रिवीजन करें, ठीक है। इसका पीडीएफ मैं दे दूंगा, टेलीग्राम चैनल डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जाके डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, लाइक कर लेंगे। तब तक के लिए thank you so much, bye bye and take care.